Good afternoon. Welcome back. This is the reading for the month of August. और इस बार मैं बहुत सारे tarot कार्ड्स यूज करके राशि के हिसाब से नहीं बता रही हूँ। इस बार मैं बर्थ डेट के हिसाब से बता रही हूँ और आप अगर किसी भी महीने के 10 तारीख को पैदा हुए हैं तो ये रीडिंग आपके लिए है। अ, अगर आप किसी और को जानते हैं जिसका जन्मदिन 10 को पड़ता है तो आप उन्हें भी ये रीडिंग, अ, ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। और, अ, रीडिंग खत्म होने के बाद कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये कैसा लगा। अम, ये, अ, आज मैं जो इस्तेमाल कर रही हूँ वो मैं ऑसेट इजिप्शियन oraclecards यूज़ कर रही हूँ। एक कार्ड यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी डिटेल में है। ये आपके लिए कार्ड आया है सैक्रोफैगस। सैक्रोफैगस वो चेम्बर है राजा का जो पिरामिड के अंदर हुआ करता था और उसको सैक्रोफैगस कहते थे। और सैक्रोफैगस कार्ड आपके लिए ये बताता है कि, अम, आपको कुछ बलिदान देने होंगे पैसों को लेकर, अम, जिनका आगे चल के आपकी जिंदगी पर बहुत बेहतर असर पड़ेगा। मतलब कि हो सकता है कि आपको किसी को पैसे देने पड़ जाएं, हो सकता है, म-, मतलब कोई ज़रूरतमंद को, आ, हो सकता है कि किसी को आपने पैसे दिए हैं और वो वापस नहीं लौटा रहा है तो आपको उसे माफ करना पड़ेगा कि ठीक है अब मुझे चाहिए भी नहीं, तू रख ले, मुझे देने वाला ऊपर बैठा है और वो ऊपर मतलब अंदर बैठा है और मुझे आ जाएंगे जो पैसे मुझे जरूरत है, जो जितने मैंने तुझे दिए हैं वो ठीक उतने या शायद उससे ज्यादा ईश्वर मुझे दे देगा। ये भी हो सकता है कि प्रॉपर्टी का बंटवारा या कुछ ऐसा हो और उसमें आपको अपने हिस्से का कुछ किसी और को, अपने भाई बहन जो भी हैं उनको बलिदान आपको ये देना पड़े। तो एग्जैक्टली क्या है ये तो वक्त बताएगा, हर एक का अलग-अलग है क्योंकि 10 तारीख को तो करोड़ों लोग पैदा हुए होंगे दुनिया के कोने-कोने में। उसके अलावा जब प्यार की बात करते हैं तो प्यार में कहते हैं कि आपको थोड़ा सा वक्त अकेले में बिताने की ज़रूरत है। अगर आपका ब्रेकअप हुआ है तो पहले खुद को जानने के लिए आप थोड़ा वक्त अकेले में बिताएं और इससे पहले कि आप दूसरे रिश्ते में कूदें। उसके अलावा अगर आप मैरिड हैं, अम, तो अगर आपका रिश्ता ठीक नहीं चल रहा तो उसे ठीक कैसे चलाना है या उसे बेहतर कैसे बनाना है, इसके लिए आपको मेडिटेशन करके अकेले में समय बिता के थोड़ा अपने आप को जानने की और मसले को समझने की ज़रूरत है।
एक बार इसके बाद इसको आप समझ लेते हैं तो आपका रिश्ता सुधारने में आपको मदद मिलेगी। और अगर आप सिंगल हैं तो कोई बहुत ही प्यारा इंसान आपकी ज़िंदगी में आएगा जब आपके चक्र बैलेंस्ड होंगे, आप बैलेंस्ड होंगे, आप खुद को समझते होंगे और खुद से प्यार भी करते होंगे, तो आपको प्यार करने वाला भी डेफिनेटली कोई बहुत ही प्यारा इंसान आएगा। उसके बाद आ, काम को लेकर वो कहते हैं कि आप जिस job में या business में भी हों, लेकिन अपनी काम को लेकर बेहतरी के लिए हमेशा आगे पढ़ना, रिसर्च करना, कोर्सेज करना, ये अच्छी बात होती है और आपको ऐसा करना चाहिए अगर आप अपनी उन्नति चाहते हैं। यहाँ पंछियों की आवाज़ बड़ी सुंदर है। उसके बाद आ, अगर आप कहीं घूमने जाना चाहते हैं तो आपको हिंदी में कहते हैं तीर्थ यात्रा, किसी ऐसी जगह पर जाना चाहिए जहां पर मेडिटेशन एक्सपेडिशंस हो रहे हैं या हीलिंग के कोर्सेज सिखाए जा रहे हैं। ऐसी जगह पर जाना आपके लिए फायदेमंद रहेगा, आपको ऐसा करना चाहिए। और business के सिलसिले में अगर आप ट्रैवल करेंगे तो वहां पर थोड़ी सी मुश्किलें आ सकती हैं। ये भी हो सकता है कि आप business के आ, सिलसिले में कहीं जाएं, मतलब ये मैं कह रही हूँ जो इसमें से मुझे समझ में आ रहा है कि अगर आप चाहते हैं कि business में आपको दिक्कत ना आए लेकिन आपको ट्रैवल करना पड़ रहा है, समझदारी हमेशा इसी में होती है कि आप जिस शहर में जाते हैं वहां के इष्ट देवता या बहुत बड़े मंदिर या जिसमें बहुत मान्यता हो, ऐसे किसी मंदिर, मस्जिद, चर्च जो भी है वहां पर आप जाएं, अपना माथा टेकें, उनसे इल्तिजा करें कि आपको ब्लेस करें, प्रेयर करें, उनका आशीर्वाद लेके फिर आप काम करेंगे, शायद आपको दिक्कतें नहीं आएंगी, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि गाइडेंस तो ठीक है, लेकिन अगर कुछ ऐसा नेगेटिव आता है तो उसमें सही सल्यूशन निकाल कर सही तरीका ढूंढना भी हमारा ही काम होता है। उसके अलावा आपकी तबीयत अगर खराब है तो ऑल्टरनेट हीलिंग और मेडिटेशन से आपकी तबीयत जादुई तरीके से ठीक होने की संभावना है, तो इसलिए आपको ऐसा करना चाहिए। आपको जो भी परेशानी है उसके जवाब आपको मेडिटेशन में मिलेंगे। ऑल्टरनेट हीलिंग के बहुत सारे मोडालिटीज़ होते हैं, अगर आपको नहीं पता तो आप you can get in touch with me. Even अगर आपको अपॉइंटमेंट भी चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं Ginni Aneja डॉट कॉम के थ्रू। अगर आपके पास व्हाट्सएप या telegram id है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और आम, ऐसा जब आप ऑल्टरनेट हीलिंग करते हैं और मेडिटेशन करते हैं, आपको बहुत सारे जवाब मिल जाएंगे, डिटॉक्स हो जाएगा वगैरह वगैरह, तो आपकी तबीयत बहुत जल्दी ठीक हो सकती है अगर ख़राब है तो। अम, और कई बार तबीयत जो होता है वो इस वजह से भी खराब होती है कि हमारे पास्ट लाइफ के बहुत सारे अवधारणाएं या धारणाएं और कार्मिक बैगेज होता है, तो उसको अपनी जिंदगी से और अपने सोल लेवल से निकालने की जरूरत पड़ती है। अ, उससे बहुत फर्क पड़ता है। अ, परिवार का जहां तक ताल्लुक है, आपको परिवार से दूर जाना पड़ सकता है, आपको परिवार से अलग थोड़े समय के लिए जाना पड़ सकता है। इसका तोड़ ये होता है कि अगर लिखा है तो ये करो कि दो चार दिन के लिए कहीं जाकर घूम फिर के आ जाओ। तो अगर लड़ाई झगड़े की वजह से इतना अलगाव आना है तो वो नहीं आएगा, क्योंकि वो एनर्जी आपने यूज कर ली, ठीक है। तो और दूसरा, जब आप दूर जाओगे, थोड़ा समय अपने साथ बिताओगे, तो उन चीज़ों पर अगर कुछ मनमुटाव है या कोई बातें हैं तो उस पर आप सोचोगे कि सही क्या है, गलत क्या है, मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और दूसरों के बारे में सोचने के बजाय अपने बारे में सोचने की ज़रूरत होती है, तो उससे आपको मदद मिलेगी। आने वाले समय में, वाह, आने वाले समय में जादुई तरीके से, जादू से सब कुछ बहुत ठीक होने वाला है। और जब आप मेडिटेशन करेंगे आपको बहुत सारे जवाब मिलेंगे और जादुई तरीके से आपकी ज़िंदगी बहुत ही सुंदर बन जाएगी, ऐसा इसमें कहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर ज़रूर करें, इसके नीचे कमेंट ज़रूर करें और अगर आप चाहें तो मेरे चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। Thank you so much, good bye.